प्यारे बच्चों, अभी हमने यह पाठ पढ़ा ओदनम सूक्तम, और अब आइए इसके पाठ के आधार पर जो पाठ्य पुस्तक में अभ्यास के प्रश्न दिए हुए हैं उन अभ्यास के प्रश्नों को हल करते हैं। अब हम इस पाठ में जो अभ्यास दिए हुए हैं उनको हल करते हैं। आइए सबसे पहले अभ्यास के जो निर्देश हैं उन्हें देखते हैं। निर्देश है, अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। निर्देश को समझना है। निर्देश कहता है नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा अर्थात संस्कृत भाषा में लिखो। कभी-कभी निर्देश बदल सकता है। कहा जा सकता है संस्कृत भाषा की जगह में हिंदी भाषा कह दिया गया, अर्थात प्रश्न यही हो सकते हैं जो आ रहे हैं और उत्तर जो हैं वो आपको हिंदी भाषा में लिखना हो सकता है। इसलिए इन प्रश्नों के उत्तर आपको संस्कृत में भी तैयार करना है और हिंदी में भी तैयार करना है। तो हम हिंदी और संस्कृत दोनों में उत्तरों को समझेंगे। आइए प्रश्नों को लेते हैं। प्रश्न है क, देवानां माता अदिति किम करोति? देवताओं की माता अदिति क्या करती है? तो पाठ के आधार पर उत्तर देना है। तो किम के स्थान पर किम, यह प्रश्नवाचक शब्द है, इसके स्थान पर हमें उत्तरवाचक शब्द को स्थापित करना है और इस तरह से संस्कृत में उत्तर हो जाएगा। तो लिखेंगे, देवानां माता अदिति है सूप ग्रहणम करोति। देवताओं की माता अदिति सूप ग्रहण करती है। हो गया। अगला प्रश्न है ख, वातः किम करोति तंडुलस्य? वायु चावल का क्या करती है? तो वातः तंडुलेभ्यः तुषाः पृथक करोति। वायु चावल से भूसा को अलग करती है। ग, कस्य पिधानं करोति द्यौः? राध्यमानस्य कुंभेः पिधानं करोति द्यौः। अर्थात पकाए जाने वाले कुंभ को ढकने का कार्य करती है आकाश।
भोजन पकाने का पात्र इस पाठ में पृथ्वी को बताया गया है और उसको ढकने का कार्य द्यौ करती है, ऐसा उल्लेख आया है। इसलिए उसके आधार पर हम इस प्रश्न का उत्तर देंगे। तो राध्यमानस्य कुंभेह पिधानम करोति द्यौः, अर्थात पकाए जाने वाले भोजन को ढकने का कार्य द्यौ करती है। हो गया उत्तर। आगे घ, तंडुलस्य पाक कार्यम काह कुर्वन्ति। चावल को पकाने का कार्य कौन करता है? तो उत्तर होगा, तो काह के स्थान पर क्या करना है हमको? उत्तरवाचक शब्द लिखना है। तो तंडुलस्य पाक कार्यम ऋतवः कुर्वन्ति, अर्थात चावल को पकाने का कार्य ऋतुएं करती हैं। अगला प्रश्न ग, सूर्यः चंद्रश्च ओदनश्च, सूर्यः चंद्रश्च ओदनस्य कौ स्तः। सूर्य और चंद्रमा ओदन के अर्थात भात के क्या हैं? तो सूर्य चंद्रश्च ओदनस्य अक्षीण स्तः, अर्थात सूर्य और चंद्रमा ओदन के भात के दो आंखें हैं। च ओदनेन कस्मै सर्वे लोकाः समाप्याः। भात से कौन सब प्राप्त करते हैं, सभी लोगों को प्राप्त करते हैं। तो ओदनेन यज्ञवचः सर्वे लोकाः समाप्याः। भात से यज्ञ करने वाले समस्त लोगों को प्राप्त करते हैं। अगला अभ्यास है, तो प्यारे बच्चों, ये पाठ के आधार पर कुछ प्रश्न हैं जिसके उत्तर हमने हिंदी और संस्कृत दोनों में कैसे हल किया जा सकता है, क्या इसका उत्तर होगा, इसके विषय में जानकारियां प्राप्त किए। और अब हम अगले अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। तो अगला अभ्यास है भिन्न प्रकृतिकम पदम चिनुत, अर्थात यहाँ अब कुछ शब्द दिए जाएंगे, उनमें से कौन सा भिन्न प्रकृति वाला है इसकी हमें पहचान करनी होगी। प्रश्न है क, मूसलम, उलूखम, सूर्पम, कुल्या और कुंभी, ये शब्द हैं। अब इन शब्दों में कुछ समानता है और कोई शब्द जो है उसमें वो सब गुण नहीं है। तो कौन सा शब्द है जिसमें वह गुण नहीं है, उस शब्द को हमें अलग करना है।
जैसे मूसलम कहा गया है, मूसल कहा गया, उलुखम कहते हैं ओखली को जिसमें धान को कूटा जाता है, सूरपम कहते हैं जिसमें से धान में से भूसा को अलग करने की प्रक्रिया होती है, कुल्या कहते हैं जिसमें से खेतों में पानी दिया जाता है, और कुंभी कहते हैं जिसमें से आ, भोजन को या अनाज को, भात को पकाया जाता है। तो कुंभी अर्थात भोजन को पकाने का जो पात्र है वह। तो इस तरह से हम देखते हैं तो यहाँ मूसलम जो है, ये जो शब्द दिए गए हैं, शब्द समूह दिए गए हैं, उनमें से यह भिन्न है, तो इसको आपको अलग लिखना है। आगे बढ़ते हैं। ख, दीति, अदिति, कुंती, अंजनी और शकुनी, ये पद हैं। अब इनमें से हम देखते हैं तो दीति, अदिति, कुंती, अंजनी और शकुनी, इनमें से शकुनी जो पद है यह पुल्लिंग का शब्द है, और दीति, अदिति, कुंती, अंजनी ये स्त्रीलिंग शब्द हैं, तो इसलिए यहाँ से शकुनी जो है यह अलग हो जाएगा, इसको आप अलग लिख लेंगे, ये इसका उत्तर हो गया। आगे बढ़ते हैं। ग, सीरह, मुखम, वस्त्रम, हस्तम, पादम, ये शब्द समूह है। अब इनमें से कौन सा भिन्न है इसका हमें चयन करना है। तो यहाँ आप देखें, सीरह यह शरीर का अंग है, मुखम यह भी शरीर का अंग है, वस्त्रम यह शरीर पर ऊपर से धारण किया जाता है, यह शरीर का अंग नहीं है, हस्तम यह शरीर का अंग है, पादम, पादम का मतलब होता है पैर, यह भी शरीर का अंग है। तो सीरह, मुखम, हस्तम, पादम ये सभी जो है शरीर के अंग हैं, और वस्त्रम जो कहा जा रहा है यह शरीर का अंग नहीं है, इसको अलग से धारण किया जाता है, इसलिए यह भिन्न पद हो जाएगा वस्त्रम। आगे बढ़ते हैं। घ, बृहस्पति, द्युलोकः, पृथ्वी, वरुणः, शनि। अब इनमें से भिन्न पद का चयन करना है। तो हम देखते हैं बृहस्पति ये देवता भी कहे गए हैं और ग्रह का भी नाम है। पृथ्वी यह भी देवता है और यह भी ग्रह का नाम है। इसी तरह से वरुण और शनि भी ये देवता भी कहे जाते हैं, आकाश में विचरण करते हैं और साथ ही इन्हें देव भी माना गया है, ग्रह भी हैं। और द्युलोक ये लोक की बात कर रहा है, ये किसी ग्रह की बात नहीं हो रही है, इसमें किसी देवता की बात नहीं कही गई है, इसलिए यह इनमें से भिन्न है।
आगे बढ़ते हैं। ग यज्ञवचः ऋतवः वसंतः शिशिरः ग्रीष्मः। इन शब्द समूहों में से भिन्न क्या है? देखते हैं। तो यज्ञ वचः मतलब होता है यज्ञ करने वाला या यज्ञ कराने वाला, और ऋतुः मतलब ऋतुएँ। वसंत यह ऋतु का नाम है, शिशिरः यह ऋतु का नाम है, ग्रीष्मः यह ऋतु का नाम है। तो ऋतवः, वसंतः, शिशिरः, ग्रीष्मः ये सभी ऋतुओं के विषय में कुछ न कुछ जानकारी दे रहे हैं, या तो ऋतुओं के नाम है या ऋतु समूह को नाम बताते हैं। लेकिन यज्ञ वचः ये यज्ञ करने वाला या यज्ञ कराने वाला की जानकारी देता है, मतलब यह अलग है। तो यहाँ से भिन्न पद आप अलग कर लीजिए, यज्ञ वचः। तो इस तरह से आप भिन्न पद क्या हैं उनके अलग अलग आधार होते हैं जिनके आधार पर उन्हें आप अलग कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और अब हमारा अगला अभ्यास जो है वो रिक्त स्थान से संबंधित है। ध्यान दीजिएगा, रिक्त स्थान से संबंधित जब प्रश्न पूछा जाता है तो किसी वाक्य में से कोई एक शब्द या दो शब्द जो है वहाँ से हटा दिया जाता है और उसको हमें स्थापित करना होता है। कभी-कभी रिक्त स्थान भरने के लिए, रिक्त स्थान की पूर्ति करने के लिए शब्दों का समूह दिया जाता है, उनमें से चयन कर करके हमें लिखना होता है। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वहाँ शब्द का संकेत दिया जाता है, कोई शब्द लिख दिया जाएगा, उसका क्या रूप, सही रूप उस वाक्य में होना चाहिए, उस शब्द का सही रूप बनाकर वहाँ रिक्त स्थान की हमें पूर्ति करनी होती है। तो आइए देखते हैं यहाँ किस तरह का रिक्त स्थान दिया जा रहा है। तो सबसे पहले निर्देश। निर्देश है कोष्ठकांतर्गतेषु शब्देषु उपयुक्तानां विभक्तिं योजयित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। अर्थात कोष्टक के अंतर्गत दिए गए शब्दों में से उपयुक्त विभक्ति का योग करके रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो अभी जो वाक्य दिए जा रहे हैं उनमें शब्द समूह अलग से नहीं दिया गया है, कोई एक शब्द दिया जाएगा, उसका उचित विभक्ति रूप उस, उस शब्द में उचित विभक्ति रूप लगा करके हमें रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। आइए हम प्रश्न देखते हैं। प्रश्न क, असुराणाम रिक्त स्थान दीतिः शूर्पमस्ति। और फिर यह कोष्टक में दिया गया है शब्द मातृ। अब इस शब्द से हमें रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो असुराणाम असुरों के, दीति दीति, शूर्पमस्ति सूर्प, सूर्प मतलब सूप है। तो असुराणाम माता दीति सूर्पमस्ति। तो मातृ से हमें क्या बनाना है? मातृ शब्द का प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप हमें मातृ शब्द में लगाना है। तो मातृ शब्द का प्रथम विभक्ति एक वचन क्या होगा? माता। तो असुराणाम माता दीति सूर्पमस्ति, ऐसा कर दीजिए, हो गया। और साथ ही माता यह जो शब्द हमने लिखा है इसको रेखांकित कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। ख, तंडुलाह रिक्त स्थान पच्यन्ते। कोष्ठक में दिया गया शब्द है कुंभी। अब कुंभी शब्द के उचित रूप से हमें रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो तंडुलाह, तंडुल कहते हैं चावल को, पच्यन्ते पकते हैं। किसमें पकते हैं? कुंभी। कुंभी एक पात्र है जिसमें चावल पकाया जाता है। तो चावल जो है पात्र में पकते हैं, तो जो पात्र दिए गए हैं उसमें हमें सप्तमी भक्ति लगाना है, इसमें पकते हैं। तो कुंभी में, तो कुंभी में कहने के लिए क्या करना पड़ेगा? कुंभी सप्तमी सप्तमी भक्ति का योग करना पड़ेगा। तो कुंभी शब्द में सप्तमी विभक्ति का योग कर दें तो क्या हो जाएगा? कुंभ्याम। तो तंडुलाह कुंभ्याम पच्यन्ते, चावल कुंभी में पकते हैं। तो कुंभ्याम ये शब्द हमने लिखा, इसमें रेखांकित कर दीजिए, हो गया उत्तर, है ना सरल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, राध्यमानस्य ओदनस्य पक्तारः सन्ति। और फिर यहाँ रिक्त स्थान दिया गया है और उसके लिए शब्द दिया गया है ऋतु। ऋतु शब्द से रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो राध्यमानस्य पकाए जाने वाले के, ओदनस्य के पकतार अर्थात पकाए जाने वाले ओदन के अर्थात फसल के या चावल के, पकतारः संति रसोईया हैं। रसोईया कौन है? तो ऋतु शब्द से बनाना है। ऋतु एक है क्या? एक ऋतु पका देती है क्या फसल को? नहीं। तो ऋतुएं, तो ऋतु शब्द का बहुवचन हमको चाहिए। तो ऋतु ऋतु ऋतवः। तो राध्यमानस्य ओदनस्य पक्तारः सन्ति ऋतवः। तो ऋतवः शब्द जो आया है इसमें आप क्या कर दीजिए? रेखांकित कर दीजिए, हो गया। आगे बढ़ते हैं। घ, रिक्त स्थान मुखम ब्रह्म अस्ति। और कोष्ठक में दिया गया शब्द है ओदन। तो ओदन शब्द से हमें क्या करना है? यहाँ रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो ओदन शब्द का सही रूप होना चाहिए। तो मुखम ब्रह्म अस्ति, ब्रह्म जो है मुख कहा गया है, किसका कहा गया है? ओदन का। ओदन शब्द दिया हुआ है तो ओदन का मुख जो है ब्रह्म को कहा गया है, ये है। तो ओदन शब्द में का का योग करना है, तो ओदन का, तो ओदन का कैसे बनेगा? इसके लिए हमको कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से संबंध का के की, अर्थात ओदन शब्द में संबंध, हमको संबंध कारक का योग करना होगा, संबंध लगाना होगा। तो संबंध अर्थात षष्ठी विभक्ति, तो ओदन शब्द में षष्ठी विभक्ति का योग करें तो ओदन में षष्ठी विभक्ति का योग करेंगे तो रूप क्या होगा? जैसे बालक शब्द में हम षष्ठी विभक्ति का योग करते हैं तो बालक से बालकस्य बनता है, तो ओदन से क्या बनेगा? ओदनस्य। तो ओदनस्य मुखम ब्रह्म अस्ति। तो ओदनस्य अर्थात भात का मुख ब्रह्म है, ये हिंदी में अर्थ हो गया। तो ओदनस्य यह शब्द हम लिखा है, इस शब्द को आप रेखांकित कर दीजिए, हो गया। आगे बढ़ते हैं। ग प्राणापानाः रिक्त स्थान सप्तऋषयः सन्ति, और कोष्ठक में दिया गया शब्द है वायु, तो वायु शब्द से रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। प्राणापानाः, प्राण और अपान कहे गए हैं, ऋषयः सन्ति, ऋषि हैं। क्यों? ये प्राण और अपान क्या है? ये वायु हैं। तो प्राण और अपान वायु सप्त ऋषि हैं, ये कहा गया है। तो वायु शब्द में प्रथम विभक्ति का योग करना होगा, प्रथम विभक्ति एक वचन, तो प्राणापानाः वायु सप्त ऋषयः सन्ति, प्राण और अपान वायु सप्त ऋषि हैं। तो इस तरह से हम जो रिक्त स्थान से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, चाहे किसी भी प्रकार का हो, उसका उत्तर हम दे सकते हैं। यदि इस तरह से विभिन्न रूप दिए, रूप बनाकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है तब भी हम कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और अब हमारा अगला ध्यान दीजिएगा, विभिन्न परीक्षाओं में तरह तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। वो प्रश्न किस तरह के हो सकते हैं? कभी-कभी ये होता है कि प्रश्न तो दिया गया होता है, उत्तर हमको लिखना होता है, लेकिन आजकल एक नवीन पद्धति चल रही है, एक साधारण वाक्य दिया जाता है और उस वाक्य के आधार पर हमें प्रश्न बनाना होता है। तो एक वाक्य के आधार पर प्रश्न बनाएंगे तो तरह-तरह के प्रश्न बन सकते हैं। तो इसलिए क्या किया जाता है कि उनमें से किसी एक शब्द को रेखांकित कर दिया जाता है या स्थूल कर दिया जाता है, मोटा कर दिया जाता है या भिन्न वर्णी कर दिया जाता है, अर्थात भिन्न रंग का कर दिया जाता है, और उस शब्द के आधार पर ही उस वाक्य को हम क्या करना होता है, प्रश्नवाचक वाक्य निर्माण करना होता है। जैसे अब यहाँ हम विभिन्न वाक्यों को देखते हैं, इसके आधार पर समझने का प्रयास करते हैं। क उलूखेन मूसलेन अन्नम कुट्यते।
उलूखे ओखली में मूसलेन मूसल से अन्नम कुट्यते, अन्न कूटा जाता है। तो मूसलेन यह जो शब्द है इसको स्थूल कर दिया गया है। अब इसके आधार पर क्या करना है, हमको मूसलेन ये शब्द को नहीं लिखना है और इसके स्थान पर प्रश्नवाचक शब्द लिखना है और ऐसा शब्द लिखना है जिसका उत्तर जो है यह वाक्य है, उलूखेन मूसलेन, उलूखे मूसलेन अन्नम कुट्यते। यह जो वाक्य है यह उत्तर है। अब इसमें से मूसलेन के स्थान पर प्रश्नवाचक शब्द का निर्माण करना है। तो हमको यह देखना होगा कि मूसलेन जो कहा जा रहा है इसमें कौन सी विभक्ति का योग हुआ है। तो मूसल में एन लगा हुआ है, अर्थात यह तृतीय विभक्ति है। तो प्रश्नवाचक जो शब्द हैं किम, किम शब्द का, अच्छा मूसलेन कह रहे हैं तो ये कहाँ, ये पुल्लिंग में दिख रहा है रूप। तो पुल्लिंग किम शब्द पुल्लिंग तृतीय विभक्ति एक वचन का रूप मूसलेन के स्थान पर इस वाक्य में स्थापित कर देंगे तो हमारा उत्तर हो जाएगा। तो क्या होगा, तो किम शब्द का तृतीय विभक्ति एक वचन रूप क्या होता है, केन। तो उलूखे केन अन्नम कुट्यते, ऐसा कर दीजिए। देखिए अब उत्तर आएगा ना मूसलेन, हाँ बस यही करना है और कुछ नहीं। तो उलूखे केन अन्नम कुट्यते, तो उत्तर सरलता से मिल जाएगा मूसलेन। तो केन हम जो लिखे हैं इसको आप रेखांकित कर दीजिए और साथ ही साथ अंत में अन्नम कुट्यते के बाद जो पूर्ण विराम लगा हुआ है इसको आप प्रश्नवाचक बना दीजिए। क्यों? क्योंकि हमने प्रश्न का निर्माण किया है। केवल पूर्ण विराम वहां लगा रहने देंगे तब वो गलत हो जाएगा। तो इसलिए प्रत्येक वाक्यों को जब हम किसी भी वाक्य को हम प्रश्नवाचक वाक्य बनाते हैं तो केवल प्रश्नवाचक शब्दों का ही योग नहीं करना है, अपितु प्रश्नवाचक सब शब्दों का योग करने के साथ ही जो विराम चिन्ह है उसको भी परिवर्तन करना आवश्यक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ख, तंडुलाह गावः इव सन्ति। अब ये इस वाक्य में तंडुलाह ये स्थूल शब्द है। अब इसके हटाना है और इसके स्थान पर क्या करना है, प्रश्न सूचक शब्द का योग करना है। तंडुला, तंडुला जो है स्त्री स्त्रीलिंग शब्द है, तो स्त्रीलिंग बहुवचन का यह रूप है। तो स्त्रीलिंग किम शब्द स्त्रीलिंग प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप हमें यहाँ लेना होगा। तो का के काह, तो काह गावः इव सन्ति।
तो और साथ में प्रश्नवाचक चिन्ह, तो उत्तर क्या आएगा? तंडुलाह गावः इव सन्ति। तो बस यही करना है। तो काह गावः इव सन्ति, यही इस प्रश्न का उत्तर है। आगे बढ़ते हैं। ग, हस्त प्रक्षालनार्थम ऋतम अस्ति। ऋतम को यहाँ पर स्थूल किया गया है तो ऋतम को हटाना है और किम का रूप कम ले आना है। तो हस्त प्रक्षालनार्थम कम अस्ति हो गया, ऐसा कर दीजिए। तो और साथ ही प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दीजिए, हो गया उत्तर। घ, बृहस्पति, इसी को स्थूल कर दिया गया है इस वाक्य में। बृहस्पति देवानाम गुरुः मन्यते। अब बृहस्पति ये पुल्लिंग का शब्द है, प्रथम विभक्ति एक वचन का है, तो इसलिए किम शब्द पुल्लिंग प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप होता है कह, इसको बृहस्पति के स्थान पर स्थापित करेंगे तो रूप बन जाएगा कह देवानाम गुरुः मन्यते। और साथ में कह जो अभी लिखा हमने उसको रेखांकित कर दीजिए और साथ ही वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दीजिए, हो गया उत्तर। तो हमारा प्रश्न था बृहस्पति देवानाम गुरुः मन्यते, तो प्रश्न हो गया कह देवानाम गुरुः मन्यते, हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग, वेदेषु द्यावा पृथिवी युगल देव रूपेण वर्णितौ। वेदों में द्यावा और पृथ्वी युगल देव के रूप में वर्णित हैं। अब यहाँ पर युगल देव रूपेण यह जो शब्द लिखा है इसको स्थूल कर दिया गया है, अर्थात इसको हटाना है और इसके स्थान पर प्रश्नवाचक शब्द हमें लिखना है। तो ध्यान हमको यही देना है क्या कि प्रश्न उत्तरवाचक जो शब्द है वो जिस विभक्ति एवं वचन में हो उसी विभक्ति एवं वचन का शब्द हमें प्रश्नवाचक शब्द वहाँ स्थापित करना होता है। तो, तो युगल देव रूपेण यहाँ पर तृतीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है, तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे? केन रूपेण। केन कहते हैं, ये भी कहाँ से आ गया? किम शब्द पुल्लिंग का रूप है, तृतीय विभक्ति एक वचन का रूप है और साथ में रूपेण लिखा है, इसको हमने ले लिया, तो केन रूपेण। तो उत्तर होगा वेदेषु द्यावा पृथ्वी केन रूपेण वर्णितौ और प्रश्नवाचक चिन्ह। तो इस तरह से हम जो स्थूल पदों के आधार पर जो प्रश्न निर्माण करने का निर्देश था उसका पालन किया और इस तरह से विभिन्न वाक्यों को हम प्रश्न सूचक बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास प्रश्न है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि मातृभाषया लिखत। अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि मातृभाषया लिखत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर मातृभाषा में लिखिए। अब यहाँ जो प्रश्न दिए गए हैं वो किस तरह के हैं? प्रश्न संस्कृत में है या हिंदी में, यह हमको देखना होगा। प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न है क, आपने ओखली और मूसल का प्रयोग कहाँ कहाँ देखा है? ये प्रश्न जो है हमारे दैनिक जीवन से संबंधित है, पाठ के आधार पर नहीं पूछा जा रहा है। हम अपने दैनिक जीवन में ओखली कहाँ देखे हैं, मूसल कहाँ देखे हैं, उसका प्रयोग कहाँ होता है और किस तरह उसका प्रयोग किया जाता है, इसके विषय में लिखना है। तो आपने भी ओखली देखा होगा, मूसल देखा होगा, कहाँ देखा है, कैसे उसका प्रयोग होता है, यही यहाँ आपको उत्तर में लिखना है। और अपनी मातृभाषा में, अर्थात अपनी भाषा में आपको उत्तर लिखना है। तो निश्चित रूप से आप अपनी भाषा में लिख पाएंगे, समर्थ है ना? हाँ, बिल्कुल सही। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा ख, हवा अनाज के साथ क्या क्या करती है? तो हवा अनाज के साथ क्या क्या करती है? अनाज है, खेतों में अनाज उत्पन्न होता है और हमारा देश भारत कृषि प्रधान देश है। और यदि हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ भी कृषि प्रधान देश है। यहाँ की बहुसंख्यक जनसंख्या कृषि पर आधारित है और नहीं भी है तो कृषि कार्यों को सभी लोग जानते हैं, आप लोग भी जानते हैं। उस कृषि कार्य में जब फसल पक जाता है, फसल को काट कर घर ले आया जाता है, तब वहाँ पर हवा का प्रयोग उस अनाज के साथ होता हुआ आप लोगों ने देखा होगा। उस अनाज से भूसे जो होते हैं उन भूसों को अलग करने के लिए हवा का प्रयोग किया जाता है। तो हवा करने के तरह तरह के साधन होते हैं। प्राकृतिक साधन का भी उपयोग होता है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा इस तरह से सूप के माध्यम से, सूपा के माध्यम से कुछ लोग जो है जब तेज़ हवा चलती है उस समय अनाज को क्या करते हैं, धीरे धीरे करके देखिए किस तरह से वो गिरा रहा है। तो ऐसा गिराते हैं तो उससे क्या होता है, जो अनाज के दाने हैं वो नीचे गिरता जाता है और भूसे जो हैं वो उड़ के दूर चले जाते हैं। तो इसी तरह से और कौन-कौन सी क्रियाएं हैं जो अनाज के साथ में हवा करती है, तो उसके विषय में अपना अनुभव आपको लिखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है ग, अनाज के भूसे का कौन सा गुण मशक से मिलता है?
अनाज आप जानते हैं, भूसा भी आप जानते हैं, मसक कहते हैं मच्छर को। तो मच्छर और भूसे में क्या समानता है, कौन सा गुण है जिसके कारण से उन दोनों की तुलना पाठ में भी किया गया है। पाठ का जिस समय हमने अध्ययन किया उस समय इसके विषय में मैंने चर्चा भी किया। तो आप देखते हैं कि भूसा क्या करता है, अनाज से अलग तो होता है, लेकिन साथ ही जो अनाज से भूसा अलग करने के कार्य में लगे होते हैं उनके साथ वह भूसा जाकर चिपक जाता है। किस तरह से चिपक जाता है? जैसे मच्छर हमारे शरीर में आकर चिपक जाता है और हमारा शोषण करता है, उसी तरह से तो उसे हमें क्या करना पड़ता है, बलपूर्वक या प्रयत्नपूर्वक उसे हटाना पड़ता है। तो इस तरह से अनाज और अनाज के भूसे और मच्छर में कुछ समानताएं हैं, तो और भी कुछ समानताएं हैं। क्या समानताएं आप देखते हैं, क्या समानताएं आप पाते हैं, अपने अनुभव के आधार पर इस प्रश्न का उत्तर आपको लिखना है। घ, अपने आसपास आपने किन किन लोगों को रसोइये के रूप में देखा है? अब पाठ में तो रसोइया कहा गया है कि इसको ऋतुओं को कहा गया है, लेकिन आप अपने घरों में देखते हैं रसोई बनाने का कार्य कौन करते हैं, घर में कौन करता है, या किसी शादी या विवाह आदि के विभिन्न कार्यक्रमों में जब हम जाते हैं तो वहाँ भोजन बनाने का कार्य कौन करते हैं। जो भोजन बनाने का कार्य करते हैं उन्हें रसोइया कहा जाता है। तो इसमें ज़रूरी नहीं कि महिलाएं ही हो या पुरुष ही हो। आपके घर में भोजन कौन बनाता है, रसोई कौन बनाता है? उसके अलावा और आपने किन किन लोगों को रसोई बनाते हुए देखा है? हो सकता है आप में से बहुत से लोग भी रसोई घर में जाते हैं और रसोई बनाने में माता की भी मदद करते हैं, पिता की भी मदद करते हैं और ही साथ-साथ हम उनका हाथ बटाते हैं और कभी आवश्यकता पड़े तो हम स्वयं भी रसोई बनाने के कार्य में संलग्न हो जाते हैं। तो इस तरह से हम स्वयं भी रसोइया बन जाते हैं। तो इसी तरह से आपने अपने आसपास किन किन लोगों को रसोइये के रूप में देखा है, आप स्वयं भी रहे हैं तो अपना भी उल्लेख कीजिए और साथ ही साथ जिन लोगों को आपने रसोइये के रूप में देखा है, जैसे शादी ब्याह हम जाते हैं तो बड़े-बड़े हांडी में भोजन पकता है, घर में आते हैं तो छोटे बर्तन में भोजन पकता है। तो घर का आकार, किसी का घर छोटा है तो छोटे बर्तन में, किसी का घर बड़ा है तो बड़े बर्तन में भोजन बनता है। तो भोजन बनाने में केवल एक ही व्यक्ति सहायक हो आवश्यक नहीं होता है, कभी एक व्यक्ति बनाता है, कभी कुछ लोग मिलकर भोजन बनाते हैं। तो इस तरह से आपने कितने लोगों को ऐसा रसोई बनाते हुए, भोजन बनाते हुए देखा है, वो अपने अनुभव के आधार पर इस प्रश्न का उत्तर लिखेंगे।
अगला प्रश्न है, ग, उपर्युक्त मंत्रों में शरीर के किन किन अंगों का उल्लेख आया है? अभी हमने यह जो पाठ पढ़ा है ओदनं सूक्तम, ये सभी क्या हैं? ये सभी वैदिक मंत्र हैं, वेद से लिए गए हैं। तो वेद में जितने वाक्य लिखे गए हैं वो सभी मंत्र हैं। तो वैदिक मंत्रों में यह जो पाठ हमने पढ़ा अथर्ववेद से जो लिया गया था ओदनं सूक्तम, इस पाठ में जितने मंत्र हमने पढ़ा है उतने मंत्रों में शरीर के किन किन अंगों का उल्लेख आया है और किन किन रूपों में आया है, ये आपको लिखना है। तो पाठ में विभिन्न अंगों का उल्लेख आया है, जैसे चक्षु का उल्लेख आया है, हस्त का उल्लेख आया है, श्रोत्र का अर्थात कान का उल्लेख आया है, कहीं पर सिर का उल्लेख आया है, कहीं मुख का उल्लेख आया है। तो इसी तरह से और कौन-कौन से अंग हैं जिनका उल्लेख आया है और किस किस रूप में आया है, ये आप पाठ के आधार पर और साथ ही वे अंग क्या-क्या कार्य करते हैं, जिन अंगों की चर्चा की गई है उन अंगों का आप भली भांति जानते हैं क्योंकि हमारे शरीर के अपने अंग हैं। तो उन अंगों से क्या-क्या कार्य लिया जाता है इसके विषय में आप विभिन्न जानकारियां लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हमारा अगला अभ्यास आ रहा है वो कृदंत प्रत्यय पर आधारित है। सभी जानते हैं कि जितने कृदंत प्रत्यय हैं उन सभी का योग जो है धातु के साथ लगता है, क्रियाओं के साथ लगता है, इस कारण से उसका नाम जो है कृदंत है। कृत धन अंतः इति कृदंतः, अर्थात क्रिया के साथ लगने वाले जो प्रत्यय होते हैं उन्हें कृदंत प्रत्यय कहा जाता है। तो ऐसे ही इस पाठ में हमने एक शब्द देखा था पक्तारह, ये शब्द कैसे बना इसकी हमने चर्चा किया था। तो यहाँ उदाहरण के रूप में दिया गया है, आ, प्रश्न का निर्देश है त्रिच प्रत्यय त्रिच प्रत्ययांतानाम नवीनानाम शब्दानाम निर्माणम कुरुत, अर्थात त्रिच प्रत्यय पर आधारित नवीन शब्दों का निर्माण कीजिए। यथा, यथा का मतलब होता है जैसे एक उदाहरण दिया गया है, क्या उदाहरण दिया गया? पच धन त्रिच, पच में, पच धातु में जब त्रिच का प्रत्यय का योग होता है तब रूप बनता है पकता, और इसका तात्पर्य होता है पकाने वाला। अर्थात त्रिच प्रत्यय का योग जब किसी धातु में होता है तब वह वाला अर्थ देने वाला होता है। इसी तरह से जो कुछ अलग-अलग धातुएं दी हुई हैं उन धातुओं में त्रिच प्रत्यय का योग करना है और उनसे क्या नया शब्द बनता है ये हमको लिखना है। तो नी धातु है, नी का मतलब होता है ले जाने वाला, ले जाना, नी का मतलब होता है ले जाना। तो नी धातु में जब त्रिच प्रत्यय का योग होता है तब उसका रूप बनता है नेता, अर्थात नेतृत्व करने वाला या ले जाने वाला।
क्री, क्री का मतलब होता है करना, और क्री धातु में जब त्रिच प्रत्यय का योग होता है तब इसका रूप बनता है कर्ता, अर्थात करने वाला। दा, दा का मतलब होता है देना। दा धातु में जब त्रिच प्रत्यय का योग होता है तब रूप बनता है दाता, मतलब देने वाला। वच, वच का मतलब होता है बोलना या कहना, और वच धातु में जब त्रिच प्रत्यय का योग होता है तब रूप बनता है वक्ता, अर्थात बोलने वाला या कहने वाला। श्रु, श्रु का मतलब होता है सुनना। श्रु धातु में त्रिच प्रत्यय का योग होता है तब रूप बनता है श्रोता, अर्थात सुनने वाला। तो इस तरह से वाला रूप बनाने के लिए त्रिच, हाँ, वाला अर्थ में किसी शब्द को बनाने के लिए त्रिच प्रत्यय का योग होता है। तो इस तरह से विभिन्न जो कृदंत प्रत्यय हैं इनके विषय में आप जानकारियां रखते हैं, जानते हैं। और यहाँ पर जो अभ्यास दिया गया था वह है त्रिच प्रत्यय। और आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास का प्रश्न है, छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा कहा जाता है। अपनी भाषा में धान की रोपाई, निंदाई, कटाई के गीतों का संग्रह कीजिए। तो प्यारे बच्चों, हम में से अधिकांश लोग खेती किसानी के विषय में जानते हैं। अधिकांश लोग कृषि परिवारों से जुड़े हुए हैं, कृषि कार्यों से जुड़े हुए हैं। और आप सभी जानते हैं हमारा प्रदेश छत्तीसगढ़, जिसे धान के कटोरा के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ कृषि कार्य से संबंधित जो विभिन्न क्रियाएं होती हैं, चाहे खेत जोतने की बात हो या फसल बोने की बात हो, बीज का छिड़काव करने की बात हो या धान को रोपने की बात हो या धान में से जो अवांछित तत्व होते हैं उनको निंदाई करने का कार्य हो, धान में दवाई छिड़कने का कार्य हो, खाद डालने का कार्य हो, पानी देने का कार्य हो या फसल की कटाई करने का हो या कटाई के बाद उसे संग्रहित करने का कार्य हो, ये, ये विभिन्न जो क्रियाएं होती हैं इन क्रियाओं के आधार पर विभिन्न क्षेत्रों में तरह-तरह के लोकगीत प्रचलित हैं। तो ऐसे ही लोकगीत आपके क्षेत्र में भी प्रचलित होंगे, तो उन गीतों को आपको संग्रह करके अपनी टिप्पणी पुस्तिका में लिखना है। तो गीत किस तरह के होते हैं, आइए एक नमूना हम देखते हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास प्रश्न है, भात बहुत लोगों का प्रिय भोजन है। वैसे भी हम सभी छत्तीसगढ़ वासी हैं और छत्तीसगढ़ में धान अधिक उत्पन्न होता है और यहाँ धान से जो चावल बनता है उस चावल से भात बनता है और वो भात से तरह तरह के व्यंजन भी बनते हैं। भात को तो हम खाते ही हैं, भात के अलग अलग रूप में भी, माने चावल का अलग अलग रूप होता है, उसका भी हम उपयोग अपने भोजन में करते ही हैं। तो भात बहुत सारे लोगों का प्रिय भोजन है। कक्षा के बच्चे अर्थात आप सभी लोग अपने प्रिय भोजनों की सूची बनाएँ और उनके संस्कृत शब्द लिखें। अर्थात चावल का हम किस किस तरह से उपयोग करते हैं, न केवल चावल का अपितु हमारे जो भोज्य पदार्थ हैं उन भोज्य पदार्थों को संस्कृत में क्या कहा जाता है। तो भोज्य पदार्थों के नाम अपनी भाषा में अर्थात हिंदी में और संस्कृत में ये हमको लिखना है। तो निश्चित रूप से आप सभी जानते हैं, जैसे इस पाठ में हमें बहुत से शब्द भी मिले हैं। इसके अलावा और कई तरह के शब्द होते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में कुछ शब्द हम यहाँ देखते हैं, जैसे हम पायसम कहते हैं, पायसम कहा जाता है खीर को, सस्कुली कहा जाता है पूरी को, अपुपह कहा जाता है पुआ को, भक्तम कहते हैं भात को, या ओदनम भी कहते हैं, भात को ओदनम भी कहा जाता है, कृसरह कहा जाता है खिचड़ी को, रोटिका कहा जाता है रोटी को, मोदकः कहा जाता है लड्डू को, सूचिका कहा जाता है सेवई को, परपट्टह कहा जाता है पापड़ को, पूपिका कहा जाता है पराठा को, मिष्ठान्नम कहा जाता है मिठाई को। तो इस तरह के और भी अनेक शब्द हैं, अर्थात अनेक पदार्थ हैं जिन जो हमारे भोजन में शामिल हैं। तो भोजन में शामिल उन सभी शब्दों के नाम हिंदी भाषा में और साथ ही संस्कृत भाषा में हमें लिखना है। तो इस तरह से हम ये जो पाठ है, तो आप अपने चारों ओर जितने भोजन पदार्थों को जान, भोज्य पदार्थों को जानते हैं, जितने अनाजों को आप जानते हैं, जितने साग सब्जियों को जानते हैं, उन सब के नाम भी इसी तरह से हिंदी में और संस्कृत में लिखिएगा। प्यारे बच्चों, अभी हमने अध्ययन किया पाठ ओदनम सूक्तम, और इस पाठ के आधार पर हम अपने दैनिक जीवन से जुड़ी हुई बहुत सी चीज़ों को एक बार पुनः स्मरण करने में और अपने दैनिक जीवन लोकगीतों की ओर, और साथ ही संस्कृत की बात करें तो उसमें व्याकरणिक तत्व हैं इनकी ओर, और हमारे जो वैदिक साहित्य है इनमें जो निहित ज्ञान है, ज्ञान राशि है, किस तरह से वेदों की रचना हुई है, वेदों में किस तरह ज्ञान राशि निहित है, इसके विषय में परिचय प्राप्त किया। निश्चित रूप से इस पाठ के आधार पर हमारी संस्कृत के प्रति अध्ययन अध्यापन की जो रुचि होगी, पढ़ने की रुचि होगी, वो उसमें वृद्धि होगी और हम अपने दैनिक जीवन में आने वाली वस्तुओं को संस्कृत में क्या कहते हैं, इसको भी जानने का एक ठोस प्रयास कर सकेंगे। इसके लिए इस पाठ के माध्यम से रुचि जागृत हुई है, ऐसा मैं मानता हूँ। अंत में सर्वेभ्यो नमो नमः।